अच्छा आप हम सीखेंगे के comment को edit कैसे करते हैं और comment को edit करने की जरूरत क्यों पेश आती है आप लोग ने सुना होगा अभी तक के comments हम आरे लिए और हमने आप कोछ सिखाने की भी गोशिश की कि comments क्यों जरूरी है because man is a social animal लोग एक दूसरे से बात करना चाहते हैं एक दूसरे से सुनना चाहते हैं to discuss things with each other इसी लिए हमें comments की जरूरत पड़ती है तो WordPress में comments edit करने का तरीका इससे पहले मैं आपको बताऊं थोड़ी सी learnings को revise करते हैं एक अच्छा comment क्या होता है do you remember? मैंने आपको कुछ tips बताई थी अच्छे comments देने की What is a good comment? How to handle comments? comments को handle कैसे करते हैं ये भी आपको पताऊना चाहिए किस तरह के comments को किस तरह से आपने आगे से जवाब देने रियक करने ये आपने जानना है ये आपको पताऊना चाहिए How to use the right language for comments? ये भी हमने आपको बताया कि सही language क्या है comments के लिए जो आपको use करने चाहिए You must know all of this and after this recap did you know के आप comments को edit कर सकते हैं So lot of people get very surprised जो उनको बताया जाता है के आप comments को actually edit भी कर सकते हैं WordPress में लेकिन comments को edit करने की जरूरत क्यों पेशाती है Usually you would want to edit comments अगर किसी ने उसमें कोई spam का link डाल दिया और आप link remove करना चाहरे हो अगर किसी ने कोई typo डाल दिया हो साथ ही साथ आप अपने comment को अगर edit करना चाहरे हैं तो आप वो भी कर सकते हैं So the opportunity is के ना सिर्फ वो comments जो के किसी और ने पोस्ट किये हैं बढ़के अगर आपके कोई अपने comments हैं उनको आप edit करना चाहरे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं WordPress gives you this functionality There are two simple ways to edit a comment एक के आप quick edit का button दबाएं और उस quick edit के button के साथ you can actually simply edit your comment उसमें उसकी जो details हैं वो भी आप edit कर सकते हैं उसमें So जहां जैसा आप यहां पे देख रहे होंगे the quick edit feature के allows you to edit the comment बत यह पूरा पैनल है जिदर से आप comment एक edit कर सकने हैं Quick edit के लावा एक simple edit का button है That edit का button allows you to go into a post-like situation जिसमें आप उस comment को बड़े simply जो है वो edit कर सकने हैं So यह एक feature है जो आपके पास available है with WordPress which allows you to edit comments और जैसा के मैंने आपको बताया It's very important to know के comments को edit क्यों करना है Comments को आप edit करेंगे सिर्फ तब जब आपको need मैसूस हो किसी और का comment हो वो भी आप edit कर सकते हैं अगर आपको अपना comment हो तो वो भी आप edit कर सकते हैं Again giving you a summary दो तरीके से आप comment add कर सकते हैं Quick edit का button दबा के साथ ही साथ edit का simple button दबा के भी आप comment को edit कर सकते हैं और उसमें आपके पास different buttons available हैं Edit में जब आप जाते हैं उसकी screen में तो you have this option जिसमें आप चीजों को bold कर सकते हैं You have the option कि आप चीजों को italics में कर सकते हैं अगर आप कोई कोट करना चाहरे हैं तो आप उस तरह कर सकते हैं आप unlink link कर सकते हैं इसी तरह आपके पास कुछ और tags भी available हैं These tags are very crucial and they can make comments more interactive So, इन tags का please जहन में जरूर ख्याल में रखियेगा इनको use कीजाएगा जभी आप एक comment को edit कर रहे हैं So, question यह आता है Is it okay to edit others comments? क्या किसी और के comment को edit करना ठीक है? So, यह आप पर depend करता है क्या आप किसी और के comment को edit करना चाह रहे हैं कि नहीं आपको किसी और का comment edit करने की need क्यूं मिसूस हो रही है और अगर किसी और ने कोई एक link आपके post में डाला है जो के नहीं सही आप उसको edit करने के लिए you can use the edit comment feature So, it's totally dependent on you whether you want to edit a comment, why you want to edit a comment and क्यूं comment edit करने की जरूरत actually पेश होती है Another question is, can I set an edit timer ये क्या है, ये एक opportunity है कि अगर आप comment post करवाएं किसी भी user से अपनी website पे और आप वहाँ पे एक feature डालना चाहें कि comment को edit करना चाहें user तो certain timer चले जिसके अंदर वो comment को edit कर सकें तो simple comment editing के नाम से plugin है जो आपको ये feature देता है, कि you are able to edit comments using this simple feature और एक question आपके जिन में आ सकते है, वो ये है, can I let users subscribe to comments to subscribe to comments का क्या मतलब है, subscribe to comment का मतलब है कि अगर आप एक ऐसी feature देना चाहरें लोगों को, जिससे वो simply आके आपके comments को पढ़ सकें, बट साथ-साथ, they get an email notification as soon as an update has been posted, तो वो भी आप कर सकते हैं using the edit comment feature So, सबसे पहले तो हम ये करते हैं, हम एक website पर जाते हैं, जिसका नाम है Mangobuzz.com और वहां पर हम जाके देखते हैं कि comments की feature कैसी लगती है So, we will type Mangobuzz.com and we will open it on our browsers हम top post को click करेंगे और हम उसके comment section में जाके we will try to see कि how we can actually post a comment So, यहां पर आप जैसे देख रहे हैं कि इन्होंने WordPress की commenting feature on की विया है हमें कैसे पता लगता है कि WordPress की commenting feature on है Because वहां पर लिखावा है Facebook की commenting feature Facebook की commenting feature इसलिए on है क्योंकि वहां पर लिखावा है Facebook comments plugin So, यहां पर लोग एक comment post कर सकते हैं using their Facebook profile यहां पर इसलिए आपको मेरी शकल नजर नहीं आरी Because I am not logged in through Facebook on this computer here इस पर हम अपना यह training का पूरा एक module develop कर रहे हैं So, अगर मैं यहां पर कोई comment लिखने की कोशिश भी करूं तो it will open up a pop-up Let's see what it does देखते हैं अगर comment post हां देखा इसने एक pop-up open कर दिया जिसमें यह मुझे कह रहा है कि आप अपनी Facebook की profile से login करें So, Facebook comments सिर्फ तभी लोग post कर सकते हैं अगर उनकी Facebook की profile login हो लेकिन हम चुके add करना चाह रहे हैं एक editing feature तो हम जाके अपने comment section में जाते हैं हमारी site already login है और हम वहां पे comment section में जाके we will see के if we can edit comments or not So, this is that section where you can actually edit comments So, जिस तरह मैंने आपको बताया आपके पास दो simple तरीके हैं comments को edit करने के एक है quick edit और एक है simple edit वाला feature So, जो आप यहां पे नीचे देख रहे हैं This is a comment that WordPress publishes जब भी WordPress की site पहली दफा से install होती है इसका नाम भी है WordPress यहां पे comment का आप नाम भी देख सकते हैं WordPress commenter और जोनले एक comment लिख रहे है Hi, this is a comment to get started with moderating editing So, if I want to quick edit it I can just click on quick edit और आप देख रहे हैं के मेरे पास यहां पे एक feature आई है to edit the WordPress comment आप यहां पे यह भी देख रहे हैं के आपको a tag एक नजार आ रहे If you remember के यह a tag क्या करता है This a tag basically allows you to post a link So, अगर मुझे लगता है के यह कोई spam है और मैं यहां से निकालना चाह रहा हूं यह link So, I can just click on First, I will cancel it So, I can show you के यह link काम कर रहे है क्योंके इस पे हैंड का निशान आ रहे Now, I can quick edit this And I can simply remove this link And I can click on update comment चैसे ही मैने यह edit किया तो देखे हैं यहां पे link गाइब होगया So, this is an opportunity for you to edit comments using the quick edit feature Now, we will edit the comment by clicking on edit So, edit पे मैं जाऊंगा और यहां पे If I want to further edit a comment तो मैं चीजों को यहां से edit कर सकता हूं For example, अगर मैने इसको quote बनाना है तो I will make this a quote अगर मैने comment को bold करना है अगर मैने this को italic करना है अगर मैने यह link निकालना है और अगर मैने इस WordPress commenter का नाम change करना है I want to make it Pakistan commenter और यहां से मुझे दिखार है के in response to what and I will just click update और आप देख रहे है के यह comment edit हो गया So, this is what the edit comment feature allows us to do It allows us to edit the comments, it allows us to change things from the WordPress comment section एक और चीज़, दो plugins का मैने आपको बताया था उनमे से एक plugin है Simple Comment Editing So, इस plugin को मैं आपके सामने जल्दी से activate करूँगा So, इस plugin भी install हो रहे है and I will go and try to activate this plugin और जैसी ही plugin install हो जाएगा So, I will click on activate and activate करते ही मैं अपनी में साइट पर जाओंगा मैं किसी एक पर जाओंगा I will try to reply to a comment and when I click on post, तो इस पर जाओंगा but now it is giving me a timer, which shows कि मैं कमन को अड़ित कर सकता ह। So, this feature is only available through a plugin, so मैं सको क्लिक कर के I can edit my comment or I can even delete it. So, इस lesson में हमने ये सीखा के आप comments को edit कैसे कर सकते ही In further lessons, we will be teaching more on how to delete comments and how to manage comments further.